यह जो आज में पढ़ाने जा रही हूँ कि important है B.com level, M.com level, Class 11, Class 12 Commerce and NetJRF, Paper 2, Commerce and Management So चलते हैं राइड पर और पढ़ते हैं आज का हमारा टॉपिक तो जान लेते हैं आज का हमारा टॉपिक क्या है तो आज का हमारा टॉपिक है Concept of Marketing से रिलेटेड तो क्या आप सब excited है तो मैं आपको बहुत easily समझा दूँगी पांच Concept Marketing के आज तो ध्यान से सुनिएगा Production Concept सबसे पहला Concept है Production अब देखिए Production जब Concept उतना successful नहीं हुआ उसमें कुछ कमी आ थी तबी तो हमारा next Concept आया तो ऐसे ही Concept बनते गए किसी में कुछ कमी निकलते गई तो अगला Concept है फिर उसके बाद अगला Concept है लेकिन सबसे पहला जो Concept oldest Concept हमारा क्या है Production Concept Production Concept क्या है Production Concept refers to the concept where consumer will prefer those goods और दोस प्रड़क्ट पहले मैं समझा देती हूं फिर यह आप अपने नोट कर लीजेगा जो मैंने यह आप लिखा है Production Concept में क्या होता है उसकी यह मानिया था थी कि हम वो goods हमारा ज्यादा सेल होगा जो की बहुत सस्ता होगा और बहुत ज्यादा जगों पर अविलेबल होगा तो Production Concept का मानना था कि Product जो की वाइडली अविलेबल है और चीप है उसे Consumer या Customer हमारा ज्यादा खरीदेगा तो यह Production Concept का मानना था Consumer क्या होता है जो Ultimately उस Product को Consume करता है Customer कोई भी हो सकता है उसका भाई जो उस Product को लेने गया था लेकिन जो Consumer है वो जिसने उसको Ultimately Consume किया वो होता है ठीक है तो आगे बढ़ते हैं यहापको समझ में आ गया होगा Production Concept mainly focus करता था Large Scale Production पे जादा बनाओ जादा बनाओ जादा बनाओ तभी तो सस्ता होगा क्योंकि हम लोग Large Scale Production करें और वो जादा बेकेगा चलिए Next पढ़ लेता है Product Concept Product Concept में क्या होता है Product से याद रोगे Product ही इतना Qualitative Product ही इतना Innovative बनाएंगे की वो सेल हो जाए तीकि जैसे की ये देख लीजिए Product में ही इतनी जादा Quality है, Product ही इतना जादा Innovative है, सब कोई ऐसे केक बेचता है लेकिन हमने उसमें थोड़ी इतनी जादा Decoration कर दी, थोड़ा कुछ Innovation कर दिया हमने उसको Miniature बनाके सेल कर दिया जो बहुत लोग बड़े-बड़े केक सेल करते हैं, उसका छोटा साथ पार्ट बनाया, Miniature बनाके सेल किया, तो यह मने कुछ Innovation किया अपने खाने में जैसे खाने में Innovation होता है, वैसे Product में भी Innovation होता है, लोग Product में भी Innovation करते हैं, कि हमारा Product सबसे अलग हो जाए, यहाँ पे सिर्फ Product पे Focus किया गया, Consumer की Need पे तो बिल्कुल ही Focus नहीं किया गया तो यह Concept भी उतरा नहीं चला, इसके बाद हमारा Next Concept आया, Selling Concept ठीक है, तो Product Concept के बारे में पढ़ लेते हैं Focus on the Product and Try to make qualitative and innovative Product, Product Concept पे हम क्या करते हैं कि कोशिश करते हैं इसी के अंडर आता है Marketing Myopia चलिए आगे पढ़ते हैं, देखिए Marketing Myopia, Nokia को जो बिमारी हो गई थी Nokia को कौन से बिमारी हो गई थी अरे बाबा बोला ना दूर का नहीं दिखता Myopia मतलब दूर का ही दिखता ही नहीं मतलब कि Nokia को लगा कि हम Quality दे रहे हैं, हमने Innovation किया है तो महारा Product चलेगा, लेकिन Market में क्या हो रहा था, Development हो रही थी Technology चेंज हो रही थी Keypad वाले Mobile से हटकर लोग Screen Test पे जा रहे थी, लेकिन Nokia was like मेरा Product Best है मेरा Product Best है because My Product is Qualitative and Innovative तो इसने Nokia ने अपने को जबाने के सबसे नहीं बदला और आज इसका Downfall सबको देख रहा है, ठीक है तो यह हुआ Marketing Myopia का Problem जब हमें दूर काया हमें कुछ जो भी Development हो रही है हमारे Market में वो हमें दिखती ही नहीं है, हमें लगता है कि हमारा Product ही सबसे Best है, हमें कुछ ज़रूरत बनाओ और बेचो is a selling concept and it also includes the essence of production concept production concept में यही बात होती है बनाओ, बनाओ, बेचो, बेचो, बेचो और सस्ते में बेचो, यह होती है और इसमें क्या होता है, बनाओ लेकिन बेचने पे जादा ध्यान दो तो यहाँ पर एक सेकेंट, सॉरी यहाँ पर मेंली फोकस क्या होता है बेचो, बेचो, बेचो एक सेकेंट, लेट मी चेंज थी पैन कलर यहाँ पर में फोकस होता है बेचने पर, बनाने का में फोकस होता है हमारा production concept में बनाओ, बनाओ, बनाओ इस रिलेटेटर प्रोड़क्शन बेचो बनाओ, बेचो बनाओ, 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 सेल कर ने का में फोकस होता है चलिए नेक्स पढ़ लेते हैं उससे पहले एक और चीज बता दूँ कि सेलिंग का मीन ध्यान होता है एड़र्टाइजमेंट ऐसा एड़र्टाइजमेंट करो कि हमारा प्रोड़क्ट बिख जा है आजकल भी एडवर्टाइस्मेंट में जूटी जूटी बात है बूली जाती है कि ये प्रोड़क्ट बहुत अच्छा है इससे आप क्या बोलते हैं आपकी हाइट लंबी हो जाएगी जबकि ऐसा होता ही नहीं है अगर इतना ही प्रोड़क्ट अच्छा होता तो लोग खरीदी के उना लेते क्यों आपको इतने अडवर्टाइस्मेंट करने की जवर्यत पड़ती है लेकिन सेलिंग कॉंसेप्ट वही चीज़ बोलता है कि अडवर्टाइस्मेंट करो बस बेचने पर फोकस करो कंजूमर की नीट हमको क्या है हमको इससे क्या मतलब है कि कंजूमर क्या चाता है हमको इससे कोई मतलब मतलब नहीं है अपना प्रोड़क्ट बस बढ़िया है कि या नहीं है वह चोड़ो उसको बस बेचो और प्रोफिट कमा और चलो यहां से यह है selling concept का मतलब चीक है इसको बस अपनी sale बढ़ानी है advertisement करकरके यह selling concept हो गया next पढ़ लेते हैं marketing concept marketing concept ही ऐसा concept है जब यह आया किस-किस के बाद आया production concept के बाद आया है product concept के बाद आया है और selling concept के बाद चौते पर आया है marketing concept जो कि customer needs and wants पर focus करता है और चाहता है कि अपने customer को अ जो भी seller होता है या जो भी marketeer होता है marketing concept का मतलब यह होता है अब V2 और Megashop में हमें से competition चलता है एक पेक फ्री दे रहे हैं winter season में Megashop V2 भी वही कर रहा है फ्री दे रहा है अगर V2 ने कुछ निकाला तो Megashop यह से कर रहा है means customer की डीड है कि वह चीपर चीज चाहता है तो में अपने consumer को सब करना है यह marketing concept का मतलब है societal concept देखिए एक तो कहने वाली बात है हमने industry लगाई पूरा pollute कर दिया उसके बद हम CSR करेंगे corporate social responsibility करेंगे पहले nature को खराब कर दो और फिर nature के लिए कुछ दान कर दो यह कोई बात होती है यह होता है CSR में लेकिन लोग करते हैं और टैक्स में भी profit कमाते हैं यह थोड़ी न होता है लेकिन तब कुछ कुछ कमपनियां भी ऐसी हैं जो society को बहुत ज़्यादा ध्यान में रखके अपना product बनाती है कि society को इससे नुकसान नहीं होना चाहिए जैसे organic product भी आजकल हमारे आ रहे हैं तो organic product ऐसा product बनाए जो consumer के आ रही हैं तो आप यह search करिएगा गुगल पे companies का नाम और comment box में मुझे बताएगा यह आपको कोई पता है तो बताएगा ठीक है तो societal concept का बहुत ही easy मतलब है their needs their needs उनकी needs और society सबसे पहले यह है societal concept और CSR भी इसने होता है corporate social responsibility towards the society whether we can initiate growing plants we can initiate or we can open a school for children for from the profit which we get from selling the product so यह पे थांक यू यह पे थांक यू आपी देक्ग है जै से मा को औलता हू पो गो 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 गीन means think greenery believe in greenery and try to spread greenery through your thoughts and through your work also that's it bye